दियात के थाना भोगनीपुर में नथुआपुर में पश्चू का चारा लेकर लोट रही माईला हाई टेंशन लाइन की चपेट में आ गई हास्ते में माईला गंबीर रूप से जुलज गई है माईला को परजिनों ने आनन फानन में CSC पुखराएं लेकर पहुँचे जहां डॉक्टर ने उसकी गंबीरता देखकर जिलास्पताल रेफर कर दिया जिलास्पताल पहुँची माईला के हालत गंबीर बताई जा रही है नत्वपुर गाउं में रहने वाली सुखदेवी खेतों पर पशियों के लिए चारा लिने गई थी पर जिनों ने बताये कि चारा लेकर वापस आ रही थी इसी दोरान रास्ते से 11,000 वोल्टेज की लाइन की चपेट में आ गई सुषना पर पहुँचे परिवार के लोग उचे सीएस्टी पुखराई ले गए जहां डॉक्टर ने सुखदेवी को जिलास्पताल के लिए रिफर कर दिया जिलास्पताल में मैला के लाज शुरू हो गया है डॉक्टरो के अंसार मैला की हालत गंबीर बनी हुई है ब्यूरे रिपोर्ट आई पी एन